सनिवार वर्त कथा एक सम्या स्वर्ग लोक में सबसे बड़ा कौन के परसन पर नौ ग्रहों में वाद विवाद हो गया विवाद इतना बढ़ा कि परस पर भ्यांकर यूद की स्थिती बन गई नेञ्या के लिए सभी देवता देवराज उंदर के पास पहुंचे और बोले हे देवराज आपको नेञ्या करना होगा कि हम में से सबसे बड़ा कौन है देवताओं का परसन सुनकर देवराज उंदर以上 में पढ़ गए महल में पहुँचकर जब देवत्या ने उनसे अपना परसन पूछा तो राजावी करमादित्या भी कुछ देर के लिए परेशान हो उठे क्यूंकि सभी देवत्या अपनी अपनी सक्तियों के काण महान थे किसी को भी छोटा या बड़ा कहा देने से उनके करोद के प्रक्रोप से भ्यांकर हाने पहुँच सकती थी अचानक राजावी करमादित्या को एक उपाय सुजा और उन्होंने विबिन धातू, स्वन, रजत, चांदी, कांसा, तंबा, सिसा, रांगा, जस्ता, अब्रग और वैलोहे के नो आसन बनवाए धातू के गुणों के इंसार सभी आसनों को एक दूसरे की पीछे रखवा कर उन्होंने देवताओं को अपने अपने सिंगासन पर बैठने को कहा देवताओं के बैठने के बाद राजा विकरमादित्या ने कहा आपका निर्णय तो श्यम हो गया जो सबसे पहले सिंगासन पर विराजमान है वही सबसे बड़ा है राजावी करमादित्या के नेन्या को सुनकर सनी देवतर ने सबसे पीछे आसन पर बैठने के काण अपने को छोटा जान करोधित होकर कहा तुमने मुझे सबसे पीछे बठाकर मेरा अपमान किया है तुम मेरी सक्तियों से प्रीचित नहीं हो मैं तुम्हारा सरवनास कर दूँगा सनी ने कहा सुरिया एक राशी पर एक महिने चंदर्मा सवा दो महिने मंगल डेड महिने बूद और सुक्र एक महिने भर्सपती तेरह महिने रहते हैं लेकिन मैं किसी राशी पर साड़े साथ वर्स साड़े सासिती तक रहता हूँ बड़े बड़े देवतां को मैंने अपने परकॉप से पिडित किया है राम को साड़े साथी की कारण नहीं वन में जाकर रहना पड़ा और रावन को साड़े साती कान ही यूद में में रित्यू का सिकार बनना पड़ा राजा अब तुम भी मेरे परक्रोप से नहीं बच सकेगा इसके बाद अन्याग्रों के देवता तो परसंतक के साथ चले गए पंतु सनी देव बड़े को भूले नहीं थे विकरमादित्या से बदला लेने के लिए एक दिन सनी देव ने घोड़े की वियपारी का रूप धान किया और बहुत से घोड़ों के साथ उज्यानी नगरी पहुंचे राजा विकरमादित्या ने राज्या में किसी घोड़े की वियपारी के आने का समा किया घोड़े की चाल देखने के लिए राजा उस घोड़े पर स्वार हुए तो वह घोड़ा बिजली की गती से दोड़ा तेजी से दोड़ता घोड़ा राजा को दूर एक जंगल में ले गया और फिर राजा को वहां गिरा कर जंगल में कहीं गायब हो गया राजा अपने न फिर उससे रास्ता पूच कर वह जंगल से निकल कर पास के नगर में पहुंचा। राजा ने एक सेट की दुकान पर बैठकर कुछ देर अराम किया। उस सेट ने राजा से बादचित की तो राजा ने उसे बताया कि मैं उज्यानी नगरी से आया हूँ। राजा की कुछ देर दुकान पर बैठने से सेट की बहुत बिक्री हुई। सेट ने राजा को बहुत भाग्याओन समझा और खुस होकर उसे अपने घर पर बोजन के लिए ले गया। सेट के गर में सोने का एक हार खुंटी पर लटका हुआ था, राजा को उस कमरे में छोड़कर सेट कुस देर के लिए बाहर गया, तब ही एक आश्चर जनक घटना घटी, राजा के देखते देखते सोने के उस हार को खुंटी निगल गई, सेट ने कमरे में लोड़कर हार को गायब देखा तो चोरी का संधे राजा पर ही किया क्यूंकि उस कमरे में राजा ही अकेला पैठा था। सेट ने अपने नोकरों से कहा कि इस परदेशी को रस्चियों से बांध कर नगर के राजा के पास ले चलो। राजा ने विकरमधित्या से हार के बारे में पूछा तो उसने बताया कि उसके देखते ही देखते खुंटी ने हार को निगल लिया। इस पर राजा ने क्रोधित होकर चोरी करने के अपराद में विकरमधित्या के हाथ पाउं काटने का अदेश दे दिया। को भोजन मिलता रहा सनी के पर कोप की साड़े साथी पूरी होने पर वर्सारीतु अरंभ हुई राजा विक्रमादित्या एक रात मेग मलहार गा रहा था कि तबी नगर के राजा की लड़की राजकुमारी मोहनी रत परस्वार उस तेली के घर के पास से गुजरी उसने मेग म मलहार सुना तो उसे बहुत अच्छा लगा और दासी को भेज कर गाने वाले को बुला लाने को कहा दासी ने लोटकर राजकुमारी को अपंग राजा के बारे में सब कुछ बता दिया राजकुमारी उसके मेग मलहार से बहुत मोहित हुई अत्या उसने सब कुछ जानकर भ लिखा है फिर तुम उस अपंग से विवा करके अपने पाउं पर कुलाहारी क्यों मा रही हो राजकुमारी ने अपनी जीद नहीं छोड़ी अपनी जीद पूरी कराने के लिए उसने भोजन करना छोड़ दिया और प्रांट त्यागने का निश्चेक कर लिया आखिर राजा रानी को विवस होकर अपंग विकरमादित्या से राजकुमारी का विवा करना पड़ा विवा के बाद राजा विकरमादित्या और राजकुमारी तेली के घर में रहने लगी उसी राजस्वपल में सनी देव ने राजा से कहा राजा तुमने मेरा प्रकोप देख लिया मैं तुम्हारी प्राशना से विकार करता हूँ, जो कोई इस्तरी पूस मेरी पूजा करेगा, सनीवार को वर्थ करके मेरी वर्थ कथा सुनेगा, उस पर मेरी अनुकमपा बनी रहेगी। सेट को जब इस बात का पता चला तो दोड़ता हुआ तेली के घर पहुंचा, और राजा के चर्णों में गिर कर अक्समा माँगने लगा, राजा ने उसे अक्समा कर दिया, क्यूंगि यह सब तो सनीद देव के परकौप की कान हुआ था, सेट राजा को अपने घर ले गया, और उसे भोजन कराया, भोजन करते समय वहाए एक आश्चरे चने घटना गटी, सबके देखते देखते उस फूंटी ने हार उगल दिया, सेट जी ने अपनी बेटी का विवाबी राजा के साथ कर दिया, और बहुत से स्वन अभूशन धन आधी देकर राजा को विदा किय राजा विकरमादिते राजकुमार मोहनी और सेट की बेटी के साथ उज्यानी पहुंचे तो नगरवाशियों ने हर्स से उनका स्वागत किया, अगले दिन राजा विकरमादिते ने पूरे राजा में घोशन कराये कि सनी देव सब देव में सरवस्रेश्ट है, परतेक इस उनका वर्थ करे और वर्थ कता अवश्य सुने, राजा विकरमादिते गोशना से सनी देव बहुत परसन हुए, सनी वार का वर्थ करने और वर्थ कता सुनने के कान सभी लोगों की मनो कामनाई सनी देव की अनुकमपा से पूरी होने लगी, सभी लोग आनद पूर्वक रह जने लगए.